नवरात्र का त्योहार नौ दिनों तक चलता है। इन नौ दिनों में तीनों देवियो पारवती, लक्ष्मी और सरस्वती के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। पहले तीन दिन पारवती के तीन स्वरूपों, कुमारी, पारवती और काली। अगले तीन दिन लक्षमी माता के स्वरूपों और आखिरी के तीन दिन सरस्वती माता के स्वरूपों की पूजा की जाती है। बटुक कर पूजा करे कन्याओं को चुनरी देद कुमकुम का तिलक्त। अक्षत लगाए फल। प्रसाद और दक्षिना देद का लावा बांदे। उपहार देद मा की आरती करे प्रसाद वितरं कर ग्रहें करे। दुर्गा आराधना मंत्र का करें जाप। उ महा दुर्गाय प्रचोद्यात मा दुर्गा की आराधना के लिए इस मंत्र का ग्यारह 28 या 108 बार तुलसी या चंदन की माला से जाप करे। अगर वक्त कम है तो प्रसन और शांत मन से 11 बार जपे। क्या करे। पूजन सामघ्री कुमकुम, पुष्प, दीप, अक्षत, धूप, केले के पत्ते, आम के पत्ते, अशोक के पत्ते, नारियल, पान, सुपारी, इलाइची, लॉंग, जायफल, जावित्री, केसर, सिंदूर, सुहाग की सामगरी, गोटे वाली लाल चुनरी, कलावा, मौली, पांच मौसमी फल, पंच मेवा, हलवा, खीर, पूरी, सबजी, चना, मांग को प्रिय है लाल रंग. अब प्रश्न यहा आता है, कि लाल रंग ही दुर्गा के विभिन अफ्तारों को क्यों प्रिय है? वास्तव में नवग्रहों में लाल रंग सबसे प्रकर और उर्जा से भरपूर रंग है. लाल रंग का प्रतीक ग्रह मंगल होता है. जब देवदानव युद्ध हुआ, तब म अंगल ग्रह ने शक्ती रूपी दुर्गा को भरातरी सहयोग से जो सनहारक शक्ती प्रदान की थी, उसमें लाल रंग का ही समावेश होता है. यानि प्रचन दुर्गा की लाल आखें, मांग में लाल सिंदूर, शरीर में लाल रंग के कपड़े और खडग, त्रिशूल अन्य हथियार जो की दानवों का निरंतर सहार कर रहे थे, वे भी रक्तरंजित यानि लाल रंग के ही हो गए थे. आज के समय में नव दुर्गा यानि उप्रोक्त नो देविया हमारे संसकार एवन आध्यात्मिक संस्कृति के साथ जुड़ी हुई है. इन सभी देवियों क लाल रंग के वस्त्र, रोली, लाल चंदनर, सिंदूर, लाल वस्त्र साडी, लाल चुनरी, आभूशन तथा खाने पीने के सभी पदार्थ जो लाल रंग लिये हुए होते हैं, वही अर्पित किये जाते हैं. जब कलश की स्थापना की जाती है, तो उसके उपर भी लाल कप ले में लिप्टा हुआ नारियल रखा जाता है, लाल मौली से ही रक्षा बांधी जाती है, पूजा अर्चना की सभी सामगरी जो की देवी को समर्पित होती है, उसमें कही न कही लाल रंग का अवशेश इसलिए रखा जाता है, कि पूजा अनुष्ठान में मंगल ग्रह की अनुकमपा बनी रहे, नवदुर्गाओं को उद्भव सूरे भगवान की अपास शक्ती से हुआ था, सूरे को रूद्र यानी अगनी भी कहते है, अगनी और रूद्र का स्पष्ट स्वरूप लाल ही होता है